Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं आज आपको बताऊंगा कि poland के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, poland के studentvisa की प्रोसेस क्या है और कौन का consultancy कितना चार्ज लेती है, इसके बारे में आज आपको बताऊंगा। तो poland के लिए आपको जो भी information चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको जो भी information चाहिए होगी मैं आपको बताता रहूँगा। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं poland में studentvisa के लिए प्रोसेस क्या है। पहले तो आप ट्वेल्थ के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं और आपको ट्वेल्थ के बाद आपने बैचलर्स के लिए यहाँ आना है तो आप आ सकते हैं, और बैचलर्स india में किया है और मास्टर्स के लिए आना चाहते हैं तो आप मास्टर्स के लिए भी आ सकते हैं poland. और इसमें आप जब आप ट्वेल्थ के बाद अप्लाई करते हो तो बैचलर्स के लिए, मैंने बैचलर्स के लिए अप्लाई किया था यहाँ पर। तो पहले आपको अप्लाई करना, ऑफर लेटर के लिए अप्लाई करना होता है। उसमें आपको सिलेक्ट करना होता है कि आपको कौन से कोर्स के लिए poland आना चाहते हैं, किस कोर्स के लिए। बैचलर्स में आप कौन सा कोर्स सिलेक्ट कर ले हैं वो आपको सिलेक्ट करना होता है आपका ऑफर लेटर आने से पहले। फिर आपकी consultancy, जो भी आपने consultancy सिलेक्ट की है वो consultancy वाला आपको ऑफर लेटर के लिए रिक्वेस्ट देंगे यूनिवर्सिटी में। आपकी यूनिवर्सिटी जो भी होगी वो यूनिवर्सिटी आपको ऑफर लेटर भेजेगी। उस ऑफर लेटर में इंक्लूड किया होगा कि आपका कोर्स कितने साल का है और कितनी फ़ीस है और आपको आपका कोर्स कब स्टार्ट होने वाला है और कब पूरा होगा, वो सब आपके ऑफर लेटर में दिया होगा। ऑफर लेटर आने के बाद आपको जो भी डॉक्यूमेंट होता है टेंथ का, आपने जो ट्वेल्थ के बाद किया हो तो टेंथ का और ट्वेल्थ का जो डॉक्यूमेंट है आपका सर्टिफिकेट, वो एपोस्टाइल करवाना होता है। और उस समय आपको भी दूसरा काम होता है जो पीसीसी के लिए अप्लाई करना होता है। पीसीसी भी मांगते हैं, इसीलिए पीसीसी के लिए अप्लाई कर दो और पीसीसी आ जाए तो पीसीसी भी आपको फाइल में रखना होता है। और बाद में आपको फ़ीस भरनी होती है। आपकी जो भी फ़ीस होगी अराउंड 2500 यूरो, 2700 यूरो और 3100 यूरो जो भी होगी आपको फ़ीस पे करनी होगी यूनिवर्सिटी में। और बाद में आपका जो भी फ़ी रिसीव होता है और जो भी यूनिवर्सिटी आपको डॉक्यूमेंट भेजती है, जो भी उसके डॉक्यूमेंट होते हैं पॉलिश में होते हैं, सब डॉक्यूमेंट आपको भेजेंगी। उसके बाद आपको आपका जो बैंक बैलेंस होता है वो भी दिखाना पड़ता है। ज़्यादा नहीं होता है bank balance, three lakh rupees आपका बैंक बैलेंस चाहिए सेविंग अकाउंट में। और दूसरा poland में ऐसा है कि सिक्स लाख का क्रेडिट कार्ड भी मांगती है, आपको दिखाना पड़ता है सिक्स लाख क्रेडिट कार्ड और three lakh rupees in your saving account आपको दिखाना पड़ते हैं। और जब तक आपके डॉक्यूमेंट यूनिवर्सिटी तरफ से नहीं आ जाते तब तक आपको अपनी अपॉइंटमेंट के लिए डेट चेक करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि कई टाइम डेट अवेलेबल नहीं होती है। आपकी फ़ाइल भी रेडी हो जाएगी तब तक कई टाइम भी डेट अवेलेबल नहीं होती है, इसलिए बन हाँ, हो सके तो आप अपना डेट चेक करते रहिए ऑनलाइन। जब भी आपको डेट मिले तो आप उसका अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर दीजिए।
और जब भी वो डॉक्यूमेंट आ जाते हैं आपकी यूनिवर्सिटी से, तब आपकी फ़ाइल पूरी प्रिपेयर हो जाएगी और इसके बाद आपका जो भी डॉक्यूमेंट हो सब फाइल में रख कर आपको अपना सबमिशन कर सकते हैं। फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा और कई बार फिजिकली भी बुलाएंगे, जो भी सेंटर है उस पर डिपेंड करता है इसलिए। और मैं अब बताऊंगा कि consultancy charge कितना होता है poland के लिए। मैंने जब अप्लाई किया था तो मैंने consultancy charge लिया था तीस हज़ार रुपये, और कई consultancy पच्चीस हज़ार भी लेती है और कई consultancy उससे ज़्यादा भी और उससे कम भी, वो मुझे नहीं पता। मैंने अप्लाई किया था तब मैंने तीस हज़ार रुपये consultancy charge लिए थे poland के लिए, और दूसरी कंट्री के लिए तो ज़्यादा है कम है वो मुझे नहीं पता, इसलिए poland के लिए तीस हज़ार रुपये मैंने दिए थे consultancy charge. सो फ्रेंड्स, ये थी poland के studentvisa की प्रोसेस। आपको और भी कोई information चाहिए तो मुझे मैसेज कर दीजिए, मैंने इंस्टा आईडी मेंशन की है, उस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं।